Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा 8th class के 29 worksheet अभी हम कर रहे हैं जो कि 16 तारीख की है। वे सभी सजीव हैं, सांस ले रहे हैं, शत प्रतिशत बोल रहे हैं। 78 मुर्दा इंसान जिंदा हो गए, उनको बोलते बातें करते देखो। देश की पहली स्वाक बोलती फिल्म आलम आरा के पोस्टरों पर विज्ञापन की पंक्तियां लिखी थी। तो हमारी पहली फिल्म कौन सी थी? आलम आरा। 14 मार्च 1931 के वह ऐतिहासिक तारीख थी जब भारतीय सिनेमा में बहुत बड़ा बदलाव हुआ था। इसी दिन पहली भारत, पहली बार भारत के सिनेमा ने बोलना सीखा था। हालांकि वह दौर ऐसा था जब मूक सिनेमा लोकप्रियता के शिखर पर था। पहली बोलती फिल्म जिस साल प्रदर्शित हुई उसी साल कई मूक फिल्में भी बनी, मगर बोलती फिल्मों का नया दौर शुरू हो गया। पहली बोलती फिल्म थी आलम आरा और उसको बनाया था एम ईरानी ने। अर्दशीर ने 1929 में हॉलीवुड की एक बोलती फिल्म सो बोट देखी और उनके मन में एक बोलती फिल्म बनाने की इच्छा जागी। पारसी रंगमंच के एक लोकप्रिय नाटक को आधार बनाकर उन्होंने फिल्म की पटकथा बनाई। इस नाटक के कई गाने ज्यों के तो फिल्म में लिए गए। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था, हमारे पास कोई संवाद लेखक नहीं था, गीतकार नहीं था, संगीतकार नहीं था, इन सब की शुरुआत होनी थी। अर्दशीर ने फिल्म के गानों के लिए स्वयं की धुनें चुनी। फिल्म के संगीत में महज 3 वाद्य, तबला, हारमोनियम और वायलिन का इस्तेमाल करा गया। आलम आरा ने संगीतकार या गीतकार में स्वतंत्र रूप से किसी का नाम नहीं डाला। इस फिल्म में गायक बने डब्ल्यू एम खान। पहला गाना था दे दे खुदा के नाम पर प्यारे, अगर देने की ताकत है। आलम आरा का संगीत उस समय डिस्क फॉर्म में रिकॉर्ड नहीं किया जा सका। फिल्म की शूटिंग शुरू हुई तो साउंड के कारण ही इसकी शूटिंग रात में करनी पड़ती थी। मूक युग की अधिकतर फिल्मों को दिन के प्रकाश में शूट कर लिया जाता था, मगर आलम आरा की शूटिंग रात में होने के कारण कृत्रिम प्रकाश की व्यवस्था करनी पड़ी। यहीं से प्रकाश प्रणाली बनी जो आगे फिल्म निर्माण का जरूरी हिस्सा भी बन गई। तो ये आपने पढ़ लिया। अब इस पे आंसर देखो। पहली बोलती फिल्म कौन सी थी? आलम आरा। यह कब प्रदर्शित हुई थी? 14 मार्च 1931। आलम आरा के निर्माता कौन थे? अर्दशीर एम ईरानी। आलम आरा की शूटिंग रात में क्यों की जाती थी? क्योंकि साउंड की प्रॉब्लम होती थी। तो ये आंसर हो जाएगा फोर्थ क्वेश्चन का। और फिफ्थ क्वेश्चन है, इस फिल्म की शूटिंग में निर्माता को कौन-कौन सी चुनौतियों का सामना करना पड़ा? तो ये भी आप बता सकते हैं कि भाई इस फिल्म की शूटिंग के दौरान उनको क्या-क्या चुनौतियां था कि हमारे पास कोई लेखक नहीं था, गीतकार नहीं था, संगीतकार नहीं था, इन सब की शुरुआत होनी थी। और साथ ही साथ उनको आलम आरा की शूटिंग रात में करनी पड़ती थी, ये भी व्यवस्था करनी पड़ी। यह सभी चुनौतियां, यह सभी चुनौतियाँ थी। ये हमारा आंसर हो जाएगा लास्ट क्वेश्चन का। यह सभी चुनौतियों का सामना करना पड़ा, आप ऐसे लिख सकते हैं। तो आप किस मुद्दे पर फिल्म बनाना चाहेंगे और क्यों? तो ये मैं सवाल गतिविधि का आप ही के ऊपर छोड़ देता हूँ कि आप इसमें कैसा चाहेंगे, देशभक्ति पर चाहेंगे या नाटकों पर चाहेंगे। Thank you so much for watching the video friends. और अगर आप हमसे अपना कोई डाउट पूछना चाहते हैं, कनेक्ट रहना चाहते हैं, तो मेल आईडी है हमारी, ये ये वेबसाइट है, यूट्यूब है, फेसबुक है, Telegram है। इन Competitive Exams को जैसे कि I T, J E, NEET के, P N T S olympiad के डाउट्स भी आप हमसे पूछ सकते हैं।